Hello Friends Welcome to my Channel दोस्तों आज हम एक जो मेन टोपिक है उसके बारे में जानेगे वो टोपिक है बारत की खोज करने वाले वास्को डिगामा से जुड़ा हुआ सबसे मैत्य पुरन टोपिक है क्या वास्को डिगामा के बारे में जो हमें बाती पता है क्या वो सच में सही है या उनके बारे में हमारा जो सलेबस है जो पाठ्य करम है पूरी जानकारी हमें पता होनी चाहिए या नहीं तो आए स्टार्ट करते हैं और कुछ अलग-अलग जानकारी आज हम जानेंगे वास्को डिगामा पूर्तगाल का निवासी था जो पूर्तगाल जो देश है वो यूरोप में आता है वहे एक लुटेरा था दोस्तो हमने आज तक पढ़ा है बारत के अंदर हर पुस्तक में यही पढ़ाया गया है कि वास्को डीगामा एक नाविक था जिसने क्या है बारत की खोज की इतना ही हम इनके बारे में जानते हैं लेकिन इससे और अधिक जानकारी हमें पता होनी चाहिए सभी भारत के लोगों को पता होनी चाहिए कि इसने भारत की खोज के साथ नहीं और भी क्या है इसके अलग-अलग इतियास है वह एक लुटेरा था दोस्तो नाविक नहीं था कई पुस्तकों में मिलता है नाविक था लोगों को लूट कर और उनको बंदी पनाना उसका काम था ये यूरोप देश में रहता था जहांपर क्या है उस समय पर पंदल विस्तापदी में बहुत गरीबी और अराजकता का महोल था तो लोग अपना गुजारा करने के लिए क्या है एक दूसरे को लूटते थे और एक दूसरे को बंदी बना कर क्या है काम चलाते थे उस समय पर बंदियों को भी मंडियों में बेचा जाता था तो दोस्तों इस वेडियो में आप क्या है वास्को डिगामा के बारे में ऐसे बहुत सारे इफैक्ट्स जानोगे और जानकर आपको बड़ी हैरानी होगी कि जो हमने पड़ा था और वास्थ्विक्ता में इसके ब वह सारे देश होते उसमें पर वह सभी देश क्या है गरीबी बुखमरी से जूंज रहे थे तो लोगों का जो मुख्य वेवसाय था जो मुख्य काम था एक दूसरे चो आश्पड जोस के देश हैं उन पर आकर्मन करना और लूट मारी करना एक दूसरे देश को लूटना है उनका क्या है परमुक काम था इसी से क्या है उनकी आजी विकाद चलती थी इसी से वे क्या है अपना पेट बरते थे तो पंदरवे स्तापदी में क्या है यूरोप गरिक देश था जिसके अंदर क्या है दो देश थे स्पेन और पुर्तगाल पुर्तगाल से संबन था वास्को डिगामा का जिसके बारे में हमें आस तक ये बताया गया है कि वास्को डिगामा ने भारत की खोज की है क्या ये वास्तिवब में पूरण सत्य है? हाँ क्या इसकी खोज करने से पहले बारत अस्तितव में नहीं था बारत का इतियास दुन्या में सबसे पुराना इतियास है और भारत के होने के जो साक्षे हैं वो बहुत साल पुराने है इसकी खोज करने से कुछ नहीं होगा कि वासको डिगामा ने भारत की खोज की है इससे कोई फरक नहीं पड़ता ये क्या है भारत पे आया था लेकिन इसके बारे में जो पढ़ाया जाता है वो गल्थ है इनमे से स्पेन और पुर्तगाल प्रमुक्त थे मैंने थोड़ी देर पहले बताया कि यूरोप में सभी देशों जो सभी देश है इनमे से वो आपस में क्या करते थे एक दुसरे देश के साथ लड़ते थे जगड़ते थे लूट मारी करते थे दो स्पेन और पुर्तगाल में भी क्या है आपस में लड़ाईया होती रहती थी वे भी एक दुसरे के दुस्मन बन गए थे क्योंकि वो थे तो यूरोप का ही भाग लेकिन वो ये चाते थे कि हम ज़्यादा से ज़्यादा लूट मारी करें लोगों को लूटें उस समय पर यूरोप में ये आम बात थी स्पेइन का एक प्रमुक लूटे रहा इसको भी लूटेरा ही बोलेंगे जिसको हमें पुस्तकों में पढ़ाया गया है कोलंबस हमें बस ये पॉइंट करके बताया है कि वास्को डिगामा ने भारत की खोज की कोलंबस ने अमरीका की खोज की लेकिन हम इनके जो पीछे का जो व्यक्तितव है उससे अनभिग्य है उसके बारे में हमें पढ़ाया जाना चाहिए खोज करके इनोंने क्या भारत को जमीन से निकाला है नहीं तो फिर क्या इनके बारे में ये क्यों पढ़ाया जाता है कि इसने भारत की खोज की इससे क्या फरक पड़ता है ये एक लूटेरा था और इसके भारत में आने से ही भारत क्या है गुलामी की तरफ बड़ा है आये जानते हैं इसी कारण सपेन और पुर्तगाल में आपस में जगड़ा होता था कि भई हम सबसे ज़्यादा लूट मारी करेंगे तो ये क्या है उस समय पर पौप का रात चलता था जो पादरी होते थे उसके पास गए और उस पौप ने क्या किया यूरेप जो यूरोप है उसको दो इससों में बाठ दिया पुर्वी और पुर्वी भाग में भारत के जो देश हैं वो आते हैं और पुर्वी भाग में अमरीका के जो देश हैं वो आगते हैं तो इसी तरह क्या है जो पश्चमी भाग है वहाँ पर क्या है स्पेन को बेश दिया और जो पुर्वी भाग है उदर पुर्त गाली क्या है अपना लूट मारी करने लगे तो इस तरह से क्या है स्पेन का जो लूटेरा था कोलंबस उसने क्या है पश्चमी बाग में अमरीका की खोजगी वो लूट मार करते करते क्या है अमरीका पोच गया और लूट मार करते करते ही क्या है वासको डिगामा भारत आया था ये एक नाविक तो था लेकिन उसके साथ क्या ही एक लूटेरा भी था जिसके बारे में आस्त हमें कुछ नहीं पड़ाया ग इसने वास्को डिगामा का स्वागत किया भारत के राजा क्या है मेहमानों का स्वागत करते थे और इसका स्वागत इसलिए किया क्योंकि जामोरीन को पता नहीं था कि ये एक लुटे रहे इसने अपने आपको एक वैपारी बताया और कुछ समय के लिए वो क्या है वहाँ पर वैपार करने लग गया और इसी बात का फैदा उठा कर उसने क्या किया अभी आगे पढ़ते हैं कुछ समय बाद वास्को डिगामा ने जो जिस राजा ने वास्को डिगामा का स्वागत किया उसी राजा की क्या है इसने हत्या करवादी जामोरिन की हत्या करवादी वास्को डिगामा नी क्योंकि वास्को डिगामा जैसे ही कलिकट केरल के तट पर उत्रा वो भारत की जो संपत्ती है जो संपता है उनको देखकर अचंबित हो गया मन मोहित हो गया और उसने क्या उस राज्या की हत्या करवा दी और पूरे जो कलिकट पर अपना राजा गोशित हो गया उसने अपने आपको राजा गोशित कर दिया कालिकट का राजा बन गया वो और वहाँ पर उसका राज जने लगा जो भी जहाज समुंदर के रास्ते वहां से जाता उसको वहां से भारी कर देना पड़ता उस जहाज को भारी कर देना पड़ता चाहे इसी कारण क्या है अगर कोई भारी कर नहीं देता तो जो पुर्त गाल के जो सैनिक है वासको डिगामा उनको आदेश दिरता कि इस जाज को डुबा दो तो इसी कारण क्या है कालिकट के जो पूरे जो बंदरगा है तठ है उस पर वासको डिगामा ने अपना कब जगत लिया और हमें पढ़ाया जाता है कि इसने भारत की खोज की क्या इतने से तथ्य हमारे लिए प्रियाप्ट हैं इसने तीन बार भारत को लूटा सोने से भरबर कर जाज बेजे और हमारे देश को पूरी तरह से निचोड लिया आसपास का जो कलिकट का आसपास का इलाका था इसने प अपने देश में वेजें एक बाल शाज वेजे एक बाद 12 जाज वेजे चौथी बार जहाज ले जाते शमय उसकी मोत हो गई क्योंकि भारत से अपने यूरोप कंट्री पुर्टगाल में जाना काफी समय लग जाता था इदर उदर की यात्राई करने में तो इसका अधिकान समय यात्राई करने में ही बीता है तो तीन बार इसने क्या है भारत को लूटा सोने से बढ़े शिक्ष के जाजो क्या है जाजो में लेकर गया और अब इसकी आदत हो गई यह कलिकट से इसने क्या है पूरा का पूरा सोना निकाल लिया था अब ये पूरे भारत पर राज करना चाहता था लेकिन क्या है इसकी मर्ति हो जाती है अब इसके आने से ही हमें ये पढ़ाया गया है कि इसने भारत की खोज की क्या इस वीडियो के अंदर जो मैंने बाते बताई हैं क्या वो हमें पढ़ाया जानी चाहिए या नहीं हमें भी पताऊना चाहिए कि वास्कोट इगामा ने भारत की खोज नहीं की बारत कास्ति तो पहले से ही था वास्कोट इगामा ने कुछ निकिया भारत को लूटने का का किया है तो आपको ये सत्य पता होना चाहिए इसलिए दोस्तों मैंने ये वीडियो बनाई है तो प्लीज सब्सक्राइब माई चैनल भारत वास्कोट इगामा जब भारत में आया इसी कारण से क्या है भारत यूरोप देशों के रास्ते खुल गए भारत आने के लिए ठीक है तो ये मत सोचो कि भारत आने से भारत को वास्कोट इगामा के आने से भारत में कुछ फैदा हुआ है लूट हुई है डच लोगों का आना हो गया फ्रांसी सी आए फिर अंग्रे जोने कही सालों तक राच किया तो वास्कोट इगामा के आई होप आपको वीडियो अच्छी